देखिए, इस बार का जो विवाद है ना वो अन्य विवादों से थोड़ा ज्यादा गर्मा गया है, क्योंकि china इधर से अपने 5000 सैनिकों को डिप्लॉय कर दिया है। इसके पीछे हमेशा भारत बातचीत से कूटनीतिक समझा लेता था, इस बार भारत ने भी कहा है कि भैया तुम भेज दियो ना तब हम भी इधर से भेज रहे हैं। तो LOC पे जो china घुस गया LAC पे, तो भारत ने भी इधर से अपने 5000 सैनिकों को भेज दिया है और उधर से china भेज दिया है। और इस बात का कहना गलत नहीं है कि युद्ध के आसार अब आ चुके हैं, क्योंकि china के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने कहा है कि चाइनीज सोल्जर को एकदम खराब स्थिति को मानते हुए युद्ध के लिए तैयार रहना है। अब वो ये बातें क्यों कह रहे हैं, इसको हम लोग ध्यान से समझते हैं। china के एग्रेसिव होने के तीन कारण हैं। देखिए, एक तो पूरी दुनिया china को ब्लेम कर रही है कि भैया तुम्हारे यहाँ वुहान से क्या फैला था, कोरोना वायरस, जो आज पूरी दुनिया में फैल गया। तो पहला रीजन ये है कि china कोरोना को ध्यान भटकाने के लिए ऐसा मामला कर रहा है कि पूरी दुनिया का ध्यान भटक जाए, और थोड़ा भी युद्ध हो जाएगा ना तो ध्यान भटक जाएगा। ये बात जेन्युइन है कि युद्ध हुआ तो ध्यान भटक जाएगा कोरोना से, पहला रीजन ये। दूसरा रीजन कि ऑस्ट्रेलिया चाह रहा था कि china के खिलाफ एक जांच कमीशन बैठाया जाए और उस जांच कमीशन का भारत ने सपोर्ट कर दिया। इसलिए दूसरा रीजन ये है कि भारत आप क्यों सपोर्ट कर दिए हमारे खिलाफ जांच का ये। और तीसरा और सबसे बड़ा रीजन क्या है कि china से जो बहुत सारी कंपनियां भाग रही थी, तो हम आपको एक वीडियो में बताए थे कि वो वियतनाम की ओर शिफ्ट होना चाह रही हैं, लेकिन अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने अपने लेबर लॉ को खत्म कर दिया, जिस वजह से अब china की ज्यादातर कंपनियां भारत में एंट्री करना चाह रही हैं। इसलिए चीन बौखलाकर भारत से युद्ध करने के मूड में आ गया है। अब बात करते हैं यदि इंडिया और china में युद्ध हो जाए तो कौन कौन हमारा साथ देगा, कौन हमारा साथ नहीं देगा। तो स्टार्ट करते हैं हम अपने पड़ोसी देश से। अगर भारत के पड़ोसियों में देखेंगे तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम लोग नेपाल से। आपको पता होना चाहिए नेपाल ने पहले ही स्पष्ट कर दिया है कि china और भारत के युद्ध की स्थिति में नेपाल किसी की ओर से नहीं रहेगा, तटस्थ रहेगा, वो इसमें बीच में नहीं आएगा। अब दूसरे नंबर पर हम देखते हैं भूटान को। भूटान तो हमारे ही तरह से एक तरह से समझिए कि हमारा एकदम सबसे मित्र राष्ट्र में आता है। भूटान की रक्षा खुद भारत करता है। भूटान की जमीन डोकालाम को कब्जा करने चीन जा रहा था, भारत उसके खिलाफ उस पर कड़ा रुख ले लिया। बांग्लादेश की अगर बात करेंगे तो जब तक बांग्लादेश में शेख हसीना वहां की प्रधानमंत्री है तब तक बांग्लादेश भारत का साथ 100% देगा। और यह भी कह सकते हैं कि यदि युद्ध की स्थिति में भारतीय सैनिकों को इधर जाने में दिक्कत हुआ तो बांग्लादेश अपनी भी भूमि को और अपने हवाई क्षेत्र को भी भारतीय वायुसेना को कहेगा कि आप यहां से भी जा सकते हैं, क्योंकि china चाहेगा कि इंडिया को दोनों ओर पे युद्ध पर उलझा सके। तो वो ये इस एरिया से हम लोग को कोई दिक्कत नहीं है। अब श्रीलंका को देखते हैं तो श्रीलंका और मालदीव के रिश्ते अब china से वैसे नहीं है, क्योंकि श्रीलंका के लोगों को समझ में आ गया है कि china ने जो यहाँ इन्वेस्टमेंट किया था केवल उनको अपना आर्थिक गुलाम बनाने के लिए।
श्रीलंका ने अपना जो निचला बंदरगाह दिया था हम्बनटोटा, वो china को केवल और केवल व्यापार के लिए दिया है, युद्ध के लिए नहीं दिया। इसलिए china, यहाँ से भी china कुछ नहीं कर सकता है और ना ही मालदीव से। केवल अगर पड़ोस में बात करेंगे तो एक पाकिस्तान ही है जो युद्ध की स्थिति में china का साथ देगा। लेकिन पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था अमेरिका द्वारा दिए गए भीख के पैसे से ही चलती है। अगर अमेरिका अपनी मदद रोक दे तो पाकिस्तान कुछ नहीं कर सकता है। इसलिए अगर china के कहने पर पाकिस्तान भारत पर हमले की मूड भी बनाएगा तो मोदी जी का ट्रंप से इतना बेहतरीन रिश्ता है कि अगर एक फोन भी चला गया तो अमेरिका पाकिस्तान को दिए जाने वाला हर एक मदद रोक देगा। ये बेचारे भूख से मर जाएंगे, हमको क्या मारेंगे ये लोग। अब बचा अफगानिस्तान, तो अफगानिस्तान से हमको कोई दिक्कत नहीं है। अफगानिस्तान से हमारा बहुत अच्छा संबंध है, वहाँ के लोगों को हमारा अच्छा संबंध है। अफगानिस्तान के जो तालिबान था उसने स्पष्ट कर दिया कि भैया कश्मीर भारत का आंतरिक मामला है, हम उसमें हस्तक्षेप नहीं करेंगे। और पाकिस्तान के लोग सोच रहे हैं कि भैया अफगानिस्तान के जो आतंकवादी संगठन तालिबान है वो भारत पर हमला करेगा, वो क्यों करेगा? तो भारत का यहाँ से भी कोई दिक्कत नहीं है। और तजाकिस्तान जो है, तजाकिस्तान के दुशांबे में भारतीय वायुसेना ने अपना अड्डा ले रखा है, तो यहाँ से भी हम यहाँ पे अटैक कर सकते हैं। तो हमको अपने पड़ोस में ज़्यादा दिक्कत नहीं है। बहुत लोग को ये लगता है कि टू फ्रंट वार शायद china के फेवर में पाकिस्तान खुला युद्ध लड़ लेगा। अगर china के फेवर में पाकिस्तान खुला युद्ध लड़े तो china का क्या होगा ये तो पता नहीं, लेकिन 110% हम गारंटी लेते हैं कि पाकिस्तान बर्बाद होगा, युद्ध के मैदान में भी बर्बाद होगा और अमेरिका जो पैसा रोक देगा तो खाए बिना मरेगा, वो अलग ही है, धज्जी उड़ जाएगा।